Hello friends, welcome to Nand Kishore classes. आज का लेक्चर बहुत ही इंटरेस्टिंग होगा क्योंकि आज हम जो टाइप करने वाले हैं ये Competitive Exams में अक्सर क्वेश्चंस आते हैं और टाइम क्योंकि कम होता है तो जितना जल्दी हो सके इस क्वेश्चन को करना जरूरी होता है। तो आज की ट्रिक जो सीखेंगे सेकंड्स में आप इसका आंसर निकाल सकेंगे। तो एंड तक वीडियो देखिएगा। मैं शुरुआत करता हूं फर्स्ट क्वेश्चन से। आप फर्स्ट क्वेश्चन की स्टेटमेंट ध्यान से देख लीजिए। डिनोमिनेटर में ये जो 1.2.3 आपको नजर आ रहा है ना, ये डॉट का मतलब है मल्टीप्लाई। ये पॉइंट नोट करिएगा, डॉट का मतलब है मल्टीप्लाई। तो 1 मल्टीप्लाई 2 मल्टीप्लाई 3, 2 मल्टीप्लाई 3 मल्टीप्लाई 4, इस तरीके से चलता जा रहा है। ये सीक्वेंस बहुत इंपॉर्टेंट है, इस तरह के क्वेश्चंस अक्सर आते हैं। तो सबसे पहले मैं फर्स्ट पार्ट सॉल्व कर रहा हूं, बड़े ध्यान से देखिएगा। करना क्या है, एक शॉर्ट फॉर्मूला सुनिए। पहले तो वन बाई फोर लिख लीजिए, ठीक है जी, वन फोर्थ, वन बाई फोर लिख लिया और इसके बाद ब्रैकेट स्टार्ट करनी है। करेंगे क्या, आपको लास्ट टर्म क्या नजर आ रही है, 4, 5 और 6, इन तीनों का मल्टीप्लिकेशन है। यही 4 5 6 हमें हमारा आंसर देने वाला है। क्या करेंगे, 4 यहां लिखिए, 5 यहां लिखिए, 6 यहां लिखिए, वही तीन टर्म्स लिखी हमने, लेकिन 4 5 6 इस तरीके से। 6 के बाद क्या आता है, 7 आता है ना, तो 7 ऊपर ले जाइए, 4 5 6 और 7, बस इसी को सॉल्व करना है। जो आंसर आएगा वही आपका फाइनल आंसर होगा। वहां पर ऑप्शंस होंगी, 4 ऑप्शंस होंगी, 100% आपको वो ऑप्शन जरूर मिलेगी। चलिए इसको सॉल्व करके देखते हैं। देखिए 4 से 4 कैंसिल, तो हमारा आंसर क्या आएगा, ऊपर बचा 7, 6 5 जार 30। अब आप देखिए कितनी जल्दी हमने आंसर ले लिया। आप चाहो तो इनको मल्टीप्लाई कर लीजिए डिनोमिनेटर्स में, डिनोमिनेटर सेम बनाइए, एलसीएम लीजिए, सॉल्व करके देखिए, आंसर 100% यही आएगा। यहां तक कि अब सेकंड क्वेश्चन देखो, एक स्टेप बढ़ा दिया हमने, 4 5 6 की बजाय मैंने यहां पर 5 6 और 7 तक ले गए हैं। सेम रूल लगेगा, ये नहीं कि रूल चेंज हो जाएगा, rule will still remain same. अभी भी 1/4 ही करना है, ठीक है जी, क्या करना है, 1/4 ही करना है। लेकिन ये जो 5 6 7 है, अब देखना क्या करेंगे, बिल्कुल वही 5 फिर 6 फिर 7 और 7 के बाद 8। बस पैटर्न समझ लेना है, 5 6 7 और 8। इसको सॉल्व करते हैं तो 4 से काट दीजिए, 8 कटेगा 2 पे, 4 2 ज़ार 8, और 2 से 6 काट दीजिए, 2 1 ज़ार 2 3 ज़ार 6, तो क्या बचा, ऊपर सिर्फ 5 और नीचे 7 3 ज़ार 21। तो सेकंड पार्ट का आंसर कितना आएगा, 5/21। तो अब आप देखिए दो क्वेश्चन मैंने करवाए। अब मान लीजिए एक नेक्स्ट टर्म होती, ये 5 6 7 पे खत्म होने की बजाय एक नेक्स्ट टर्म होती और उसमें क्या होता, 1/6 7 8, ये तीन टर्म्स ही होती ना। तो आप बताइए जल्दी से कि उसका आंसर क्या होगा, राइट। तो वेट करते हैं आपके आंसर की। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो इसको लाइक और शेयर जरूर कीजिए। Thank you so much.